इस वीडियो में कैमरा कंपैरिजन करेंगे। हमारे पास है Realme 7 Pro और Realme X7 जो कि नया लॉन्च हुआ है। एक 4G phone है, एक 5G phone है। अगर मैं स्पेक्स की बात करूँ तो Realme 7 Pro में आपको जो है 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी देखने के लिए मिलता है, जो कि है सोनी का IMX682 and Realme X7 में आपको 64 मेगापिक्सल का जो सैमसंग का GW3 देखने के लिए मिलता है। फ्रंट में दोनों में नहीं 32 मेगापिक्सल है Realme 7 Pro में, जो कि है ओमनीविजन का सेंसर, और 16 मेगापिक्सल का आपको Realme X7 में देखने के लिए मिलता है, जो कि है सोनी का IMX471। और बाकी के कैमराज जो है 8 मेगापिक्सल 2+2 दोनों में ही देखने के लिए मिलता है। कैमरा इंटरफेस में क्या है वो बताएंगे आपको। पहली बार आए हो please please subscribe the channel और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दो। तो पहले नाइट मोड में चलते हैं। तो नाइट मोड में यहाँ पर ट्राइपॉड मोड आपको दोनों में ही देखने के लिए मिलता है और स्टारी मोड है Realme 7 Pro में, जो कि आगे बताऊंगा मैं आपको। पहले कुछ फिल्टर्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर आपको जो है दोनों में ही मॉडर्न गोल्ड, साइबर पंक और फ्लेमिंगो देखने के लिए मिलता है। मतलब तीन फिल्टर आपको Realme X7 में देखने के लिए मिलेगा और 7 Pro में एस्ट्रल और डेजल, ये दो नए फिल्टर्स ऐड हुए हैं realme UI 2.0 update के बाद। तो ये भी मैं बताना भूल गया कि realme UI 2.0 पे रन हो रहा है मेरा 7 Pro और 1.0 चल रहा है X7 में। वीडियो मोड में चलते हैं। तो वीडियो मोड में एक एडेड एडवांटेज है Realme 7 Pro में, वहाँ पर आपको बोके मोड वाली वीडियो देखने के लिए मिलती है फ्रंट एंड बैक में, जो कि Realme X7 में नहीं है। प्लस आपको अल्ट्रा नाइट, मतलब जो नाइटस्केप वाली जो वीडियो है वो आपको Realme 7 Pro में देखने के लिए मिलेगी। सिमिलर है जैसा कि मैंने आपको Realme X7 Pro में भी बताया था, तो वो आपको 7 Pro में देखने के लिए मिलता है। तो 7 Pro में बहुत ज़्यादा जो फ्लैगशिप लेवल के फीचर्स भी देखने के लिए मिलते हैं। तो ये दोनों फीचर्स आपको Realme X7 में देखने के लिए नहीं मिलेगा। अब फिल्टर्स के बारे में बात करते हैं। तो फिल्टर भी यहाँ पर आप देखोगे वीडियो मोड में ये जो फिल्टर्स है ना, ये जो AI colour portrait वाला जो फिल्टर है और तीन है, तो टोटल 4 नए फिल्टर्स जो है वो आपको Realme 7 Pro में देखने के लिए मिलेगा। सिमिलरली X7 Pro में भी वो देखने के लिए मिलता है, फ्रंट में भी वो देखने के लिए मिलेगा 7 Pro में, जो कि X7 में नहीं है। तो ये सारे फीचर्स मिसिंग है। हालांकि दोनों का प्राइस सिमिलर है, तो 20,000 का ही दोनों का मिलता है, बट एक 4G है एक 5G phone है, बट इतना ही डिफरेंस है। और स्टीरियो स्पीकर्स भी है Realme 7 Pro में। अब स्टारी मोड देखने के लिए मिलता है, तो ये तो भाई Realme X7 Pro में भी नहीं है ये स्टारी मोड, ओके। हालांकि अभी 2.0 के अपडेट के बाद ये जो है उतना ज़्यादा अच्छा काम नहीं कर रहा है, बट देखने के लिए मिलता है। अब स्लो मो में चलते हैं। स्लो मो में आपको यहाँ पर 120, 240, 960 एंड 480 FPS देखने के लिए मिलता है 7 Pro में। वहीं पर यहाँ पर जो है X7 में आपको 240 और 120 FPS देखने के लिए मिलता है। अब ये जो 960 FPS वाली एंड जो 480 FPS वाली जो है ना, ये X7 Pro में भी देखने के लिए नहीं मिलता है। और ये 960 FPS जो है realme UI 2.0 के बाद ही ऐड हुआ है, ये मैं मानता हूँ। 1.0 वालों को ये जो है देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो बहुत सारा कुछ डिफरेंस है इंटरफेस में और फीचर्स में।
और अब चलो यहाँ पर कैमरा कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। पहले है पोर्ट्रेट मोड। तो पोर्ट्रेट मोड में Realme 7 Pro में देखोगे अजीब तरह का येलो टिंट देखने के लिए मिल रहा है, लग रहा है कि जो सब्जेक्ट है उनको जॉन्डिस हुआ है। अब मैंने जो है X7 और X7 Pro का जब कंपेयर किया था, मैंने बोला था कि X7 वाला जॉन्डिस लग रहा है, बट इसके मुकाबले तो X7 सही लग रहा है। फ्रंट कैमरा की बात करते हैं। फ्रंट कैमरा में आप देखोगे स्किन टोन जो है मोर और लेस सिमिलर ही देखने के लिए मिल रहा है दोनों में। बट टी शर्ट में अगर डिटेलिंग देखोगे ना तो 7 Pro का बेटर है, बट HDR performance X7 की बेटर है। पोर्ट्रेट मोड में कभी कभी ओवर एक्सपोज करता है 7 Pro, पहले करता था, फिर सॉफ्टवेयर अपडेट में सही हो गया था, बट अभी भी कभी कभी ऐसा दिखता है। बट ओवरऑल अगर देखोगे तो ऐसा बहुत ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। टी शर्ट अच्छा पिक किया है 7 Pro ने, बट HDR performance X7 की बेटर है। नाइट मोड की बात करते हैं। नाइट मोड की अगर बात आएगी ना, Realme 7 Pro तो कभी कभी जो गूगल का नाइट साइट है उसे भी बीट करता है, बट यहाँ पर लाइट को अच्छा कंट्रोल किया है X7 ने। बट अगर नाइट मोड की बात आ रही है ना तो फिनोमिनल काम करता है Realme 7 Pro। मतलब अभी तक ऐसा कोई कैमरा नहीं मिला है कि जो नाइट मोड में इसे बीट करता हो। अब देखो डिटेलिंग देखो, स्काई देखो और कॉर्नर में डिटेलिंग देखो पेड़ में, जहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है नॉइज़ देखने के लिए मिल रहा है X7 में। अब ये नॉर्मल मोड में ली गई है X7 में, तो आप देखो कितना अंधेरा था और कैसा जो है Realme 7 Pro ने प्रोड्यूस किया है। नॉर्मल डे लाइट शॉट्स की बात करते हैं। यहाँ पर Realme X7 better लगा, कलर ब्लीड नहीं हो रहा जैसा कि 7 Pro में हो रहा है, और कलर को अच्छा एक्यूरेट पिक किया है X7 ने। यहाँ पर आप देखोगे Realme X7 में अजीब तरह का येलो टिंट देखने के लिए मिल रहा है। आप कह सकते हैं कि यहाँ पर वार्म टोन देखने के लिए मिल रहा है, बट ये जो येलो टिंट है ये बहुत ज़्यादा अननेचुरल है। ये जो इमेज है ये दोनों आइडेंटिकल लगा मुझे, थोड़ा सा 7 Pro में वार्म टिंट है, थोड़ा सा कूल है Realme X7। Next image की बात करते हैं। यहाँ पर मुझे कोई ऐसा डिफरेंस नहीं है। पीछे अगर आप देखोगे ध्यान से तो थोड़ा सा HDR performance मुझे बेटर लगा X7 का। नेक्स्ट इमेज की बात करते हैं। यहाँ पर X7 ने नेचुरल कलर को पिक किया है और 7 Pro ने जो थोड़ा सा ओवर सैचुरेट किया है, और वार्म टोन तो है ही वहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। फिर नेक्स्ट इमेज की बात करेंगे। यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर थोड़ा सा ओवर सैचुरेट कर रहा है Realme 7 Pro, और डिटेलिंग भी पेटल्स में यहाँ पर X7 की बेटर है और नेचुरल कलर तो पिक किया ही है। नेक्स्ट इमेज की बात करते हैं। यहाँ पर मोर और लेस सिमिलर लगा, टोन का डिफरेंस है, एक वार्म टोन है 7 Pro में और X7 में कूलर टोन देखने के लिए मिल रहा है, और वाइट कलर ज़्यादा वाइट आपको दिखेगा। यहाँ पर जो है सरप्राइजिंगली जो है फिर टोन चेंज होता है 7 Pro में, यहाँ पर कूल टोन देखने के लिए मिल रहा है और थोड़ा सा वार्म टोन है Realme X7 में, तो इनकन्सिस्टेंसी जो है देखने के लिए मिल रही है। अब ये वाला शॉट देखो, ये नॉर्मल मोड में लिया गया है। यहाँ पर मैं चेंज करने वाला हूँ अल्ट्रा वाइड में, दोनों ही अच्छे है, ये आइडेंटिकल आई है। यहाँ पर आप देखोगे X7 में ना सब्जेक्ट जो सब्जेक्ट है वहाँ पर फोरग्राउंड में भी अच्छा डिटेल्स है एंड जो HDR performance है वो भी बेटर है। जैसे यहाँ पर जो है Realme 7 Pro में स्विच करता हूँ तो देखोगे जो फोरग्राउंड है सब्जेक्ट के ऊपर जो है लाइट को अच्छा जो है गैदर नहीं कर पाई। HDR performance better है बट सब्जेक्ट लिटअप नहीं हुआ।
नेक्स्ट इमेज की बात करते हैं। Realme X7 से बहुत सारे रैंडम शॉट्स मैंने लिए हैं। थोड़ा सा जब लाइट कम होते जा रहा था जब शाम को, ऐसा कुछ जो है शॉट्स मैंने लिया है, वो आपके सामने मैं लेके आया हूँ। Realme 7 Pro का भी शॉट्स आपको देखने के लिए मिलेगा। तो Realme X7 मुझे ऐसा जो है अच्छा लगा, ऑन पावर था Realme X7 Pro के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग था। मैंने कैमरा कंपैरिजन किया, देख सकते हो। Realme X7 अच्छे जो है यहाँ पर फ़ोटोज़ क्लिक कर रहा था, तो बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग था। मैं सोच रहा था कि Realme X7 का कैमरा उतना ज़्यादा बेटर नहीं होगा क्योंकि सैमसंग का सेंसर रहेगा और डेफिनेटली Realme जो है जानबूझ के X7 को जो है उतना ज़्यादा जो है अच्छा एल्गोरिदम लगा के नहीं देगी क्योंकि X7 Pro है, बट उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया है। Realme 7 Pro का देखो, मैंने बहुत सारे कंपैरिजन करे हुए हैं यहाँ पर। ये शॉर्ट्स मैंने बहुत सारे कैमरा कंपैरिजन में डाला हुआ है, फेवरेट शॉट्स है मेरे Realme 7 Pro के। तो बहुत ज़्यादा बढ़िया कैमरा है। और जैसा कि नाइट मोड में मैंने बोला, नाइट मोड में अभी तक कोई Realme 7 Pro को बीट नहीं करता है। और ये वाली शॉट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ट्राइपॉड मोड में लिया था मैंने, एस्ट्रल जो फिल्टर है उसे लगा के। अब देखो बहुत ज़्यादा अंधेरा था, स्टार्स दिख रहे होंगे आपको।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme X7 के फ्रंट कैमरा से। 1080p 30 fps वाली फुटेज है, इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं कर सकते हैं। पीछे का थोड़ा सा ओवर एक्सपोज दिख रहा होगा क्योंकि शेड के नीचे हूँ, वाटरमार्क दिख रहा होगा। डिफॉल्ट माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग हो रही है फ़ोन के, एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। तो आप बताना कैसी है क्वालिटी।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme 7 Pro के फ्रंट कैमरा से। 1080p 30 fps वाली फुटेज है, इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं कर सकते हैं। वाटरमार्क आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा एक ओवर एक्सपोज होगा क्योंकि जो है सेट के नीचे हूँ मैं, और डिफॉल्ट माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है फ़ोन के, एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। आप बताओ कैसी है क्वालिटी।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है 1080p 30 fps में Realme X7 के रियर कैमरा से। यहाँ पर सैमसंग का 64 मेगापिक्सल और प्राइमरी सेंसर यूज़ किया गया है और आप यहाँ पर क्वालिटी देख सकते हैं। तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme X7 के रियर कैमरा से। 1080p 60 fps वाली फुटेज है और साउंड रिकॉर्ड हो रही है डिफ़ॉल्ट माइक्रोफोन से फ़ोन के, और आप यहाँ पर क्वालिटी देख सकते हैं।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme 7 Pro के रियर कैमरा से। आपको पता होगा यहाँ पर सोनी का IMX682 use किया गया है, 64 मेगापिक्सल और प्राइमरी है। 1080p 30 fps वाली फुटेज में कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो, आगे फुटेज में दिक्कत मिलेगी।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है 1080p 60 fps में Realme 7 Pro के रियर कैमरा से, और ये बहुत ज़्यादा क्रॉप्ड इन है, 60 fps है। बट यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियरली जैसे मैं मूव कर रहा हूँ यहाँ पर जो है फ्रेम लैग देखने के लिए मिल रहा है। तो 60 fps कहीं से भी नहीं मिल रहा है। हालांकि जो अपडेट आया है वहाँ पर 1080p 60 fps की कोई बात नहीं करी गई है। 4K 30 fps हमने देखा यहाँ पर लैग हो रहा था और 1080p 60 fps में अभी भी जो लैग हो रहा है, और ये बीटा चल रहा है। डेफिनेटली जो स्टेबल आएगा तो वहाँ पर जो सही हो जाएगा।
तो यहाँ पर कंपैरिजन में ये पता चलता है कि Realme X7 को पर्सनली मैंने तो बहुत हल्के में लिया था, मुझे लग रहा था इतना ज़्यादा बढ़िया कैमरा नहीं होगा, बट सरप्राइजिंग है। मैंने कंपैरिजन किया हुआ है Realme X7 Pro के साथ, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा टक्कर का लगा मुझे X7 Pro के साथ। यहाँ पर जो एल्गोरिदम सही रखा है Realme ने Realme X7 Pro के साथ, और डेफिनेटली Realme 7 Pro जो है बेस्ट कैमरा फ़ोन है 2020 का, बट उसको भी बहुत ज़्यादा मामलों में टक्कर दे गया, सेल्फीज़ में टक्कर दे गया, और जो
डे लाइट सिनेरियो में थोड़ा बहुत टक्कर दे गया, बट डेफिनेटली अगर नाइट मोड की बात आएगी तो Realme 7 Pro के आसपास कोई नहीं भटकता। और बहुत सारे फीचर्स ऐसे देखने के लिए मिले Realme 7 Pro जो कि Realme X7 Pro जो कि एक फ्लैगशिप फ़ोन है वहाँ पर भी देखने के लिए नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आपको डिसाइड करना है, एक 4G phone है और एक 5G phone है। बाकी आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बताना। कोई भी एक्सेसरीज ढूंढ रहे हो link is in the description. Video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को शेयर करो। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।